हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizenz चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 2016 में आई एक underrated survival thriller movie Monolith का ब्रेकडाउन, जिसके डायरेक्टर हैं आइवान सिल्वेस्ट्रिनी। इसमें लीड रोल में है कैटरीना बॉर्डन, जिन्हें आपने देखा था Tucker and Dale versus Evil में। वीडियो एंड तक देखना कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए। तो अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये मूवी future में बेस्ड है, जहाँ पर टेक्नोलॉजी हल्की सी एडवांस हो चुकी है। एक कंपनी ने एक चलता फिरता किला बनाया है जिसका नाम है Monolith. Monolith एक हाईली एडवांस कार है जिसे बनाया गया है मैक्सिमम सेफ्टी के लिए। ये फुल्ली आर्मर्ड कार है जो कि बुलेट और बॉम्ब प्रूफ है। साथ इसमें एक वॉल्ट मोड भी है जिसे ऑन करते ही कार पूरी तरह लॉक होकर एक तिजोरी में बदल जाएगी। फिर चाहे उस पर गोली मारो या बॉम्ब, वो नहीं खुलने वाली। आए दिन हो रही रॉबरीज और हैरेसमेंट को ध्यान में रखते हुए इसे बनाया गया है और ये कार प्राइमरीली बनी है वुमेन्स के लिए, ताकि वो 24 घंटे सेफली कहीं भी आ जा सकें। उन्हें किसी बात का डर ना हो, क्योंकि जब तक वो इस कार में होंगी कोई उन्हें टच भी नहीं कर सकता। Monolith अब तक की सेफेस्ट कार है और इतने सारे फीचर्स को मैनेज करने के लिए इसके अंदर एक ai भी है जिसका नाम है लिलिथ, जैसे कि एलेक्सा या सिरी। ये कार मॉडर्न टेक्नोलॉजी का गिफ्ट है, लेकिन आप जानते हो कि टेक्नोलॉजी एक ऐसा गिफ्ट है जिसे अगर ठीक से मैनेज ना किया जाए तो वो कर्ज बन जाता है। आगे हम देखते हैं सैंड्रा को, जिसके हस्बैंड कार्ल ने उसे Monolith गिफ्ट की है और उसमें अपने 2 साल के बेटे डेविड को लेकर वो जा रही है डेविड की दादी के घर, क्योंकि कल इंडिपेंडेंस डे है। कार्ल एक रैपर है, इसलिए वो तो लॉस एंजलिस गया है काम के लिए, और सैंड्रा भी पहले एक पॉपुलर बैंड में सिंगर थी, लेकिन डेविड के पैदा होने के बाद उसकी लाइफ पूरी तरह बदल गई। हम देखते हैं कि डेविड सैंड्रा को मॉम नहीं कहता बल्कि उसके नाम से ही बुलाता है। खैर सैंड्रा लिलिथ से बात करती है तो उसे पता चलता है कि वो कितनी स्मार्ट है। उसे ये भी पता चल गया कि कार में एक बच्चा भी है और ये उसने जज किया डेविड के वेट से। वो सारा डाटा सेव भी करती है। सैंड्रा पिछले पैसेंजर्स का डाटा चेक कर रही थी जिसमें है कार्ल और उसके 2 दोस्त, लेकिन उनके साथ एक लड़की भी थी। ये देखकर सैंड्रा को थोड़ा शक हो रहा है। उसके पास कार्ल की कॉल आती है जो कि होटल पहुंच चुका है। कार्ल के पीछे से प्लेन की आवाज़ आ रही है, यानी कि वो एयरपोर्ट के पास ही स्टे कर रहा है, जो कि सैंड्रा को पसंद नहीं। कार्ल सैंड्रा को बताता है कि तुम्हारे फ़ोन में Monolith ऐप है जिसके थ्रू तुम पूरी कार को कंट्रोल कर सकती हो। सैंड्रा ने वो ऐप चेक नहीं की क्योंकि ज़्यादातर टाइम फ़ोन रहता है डेविड के हाथ में, वो उसमें गेम खेलता है। खैर अचानक कार्ल के दरवाजे पर कोई नॉक करता है, इसलिए वो बाय बोलकर फ़ोन काट देता है, लेकिन इससे सैंड्रा का शक थोड़ा और बढ़ गया था। आगे वो रुकते हैं गैस स्टेशन पर, जहां हमें पता चलता है कि डेविड को अस्थमा की प्रॉब्लम है। वहां से वो कुछ मार्बल्स लेते हैं डेविड के खेलने के लिए और साथ में लेते हैं एक बेयर सूट। वहाँ टीवी पर एक कार्टून चल रहा था जिसमें एक वुल्फ एक वॉल्ट को खाई में फेंक देता है, जिससे वो टूट जाता है और उसे मिल जाते हैं हीरे। सैंड्रा भी उसे देख रही थी, तभी वो देखती है कि कोई इसकी कार में झांक रहा है, क्योंकि ऐसी कार उसने देखी नहीं होगी। तब सैंड्रा उस ऐप का यूज़ करके कार को वहीं से लॉक कर देती है।
जाते हुए एक आदमी उसे रोक लेता है क्योंकि वो उसका फैन था। वो सैंड्रा को अपनी पार्टी में इन्वाइट करता है, लेकिन वो मना कर देती है क्योंकि अब उसकी लाइफ पहले जैसी नहीं रही। ना सुनकर वो चला जाता है और तब सैंड्रा नोटिस करती है कि डेविड आसपास नहीं दिख रहा। वो पागलों की तरह उसे ढूंढती है लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता। उसे लगता है जैसे कोई आदमी उसे लेकर जा रहा है, लेकिन वो डेविड नहीं था। काफ़ी ढूंढने के बाद आखिर में डेविड उसे मिलता है उसी फैन के ग्रुप की लड़कियों के पास। शायद वो उसके साथ खेल रही थी या शायद उन्होंने डेविड को खोने से बचाया, लेकिन सैंड्रा उन्हें thanks बोलने के बजाय उनसे लड़ने लगती है। उसका रूड बिहेवियर देखकर वो सब भी रूड हो गए थे। काफ़ी बहसने के बाद सैंड्रा वहां से जा रही थी क्योंकि डेविड भी रोने लगा था, लेकिन अब वो सब उसके पीछे पड़ गए थे और ऐसे हालातों के लिए कार बनी है। वॉल्ट मोड ऑन करके सैंड्रा बड़े आराम से वहां से निकल जाती है। अब एक फैन के मिलने के बाद सैंड्रा को अपने पुराने दिन याद आ रहे थे, इसलिए वो कॉल करती है अपनी पुरानी साथी और दोस्त जैसा के पास। जैसा भी एक होटल रूम में थी और वो कहते हैं कि कार्ल ने मेरी हेल्प की, इसलिए कार्ल का मेरे ऊपर एहसान है। उसके साथ कोई और भी था जिसका चेहरा वो नहीं दिखा रही। इस सबसे सैंड्रा का शक और ज़्यादा बढ़ता जा रहा था। वो उससे पूछती है कि तुम्हारा वेट क्या है, जिसका जवाब ऑफकोर्स वो नहीं देती। तभी उसके पीछे से प्लेन की आवाज़ आती है, यानी कि वो भी एयरपोर्ट के पास ही रह रही है और ये कोई इत्तेफाक तो नहीं हो सकता। या सैंड्रा का शक ऑलमोस्ट यकीन में बदल गया था, इसलिए वो सीधा ही उससे भिड़ जाती है और उसे काफ़ी बुरा भला बोल देती है। जैसा भी फ़ोन काट देती है, लेकिन फ़ोन काटने से पहले वो कहती है कि जो तुम्हारे हस्बैंड के साथ है वो मैं तो नहीं हूँ। ये सुनकर सैंड्रा का दिमाग और ज़्यादा खराब हो गया था। वो दोबारा उसके पास कॉल करती है लेकिन वो फ़ोन नहीं उठाती। तो वो सीधा फ़ोन करती है कार्ल के पास और वो भी फ़ोन नहीं उठाता। वो बार बार कॉल कर रही थी और इसी बीच डेविड एक मार्बल निगल रहा था, लेकिन सही टाइम पर सैंड्रा उसे रोक देती है जिससे वो रोने लगा था और इस सबसे सैंड्रा का दिमाग खराब हो रहा है। वो कार्ल की मॉम के घर पहुंच चुकी थी, लेकिन उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही है, इसलिए घर के बाहर से ही कार को मोड़कर वो निकल जाती है कार्ल को धप्पा करने के लिए। लिलित उसे बताती है कि आगे रोड पर एक्सीडेंट हो गया है, इसलिए हमें थोड़ी देर हो जाएगी, लेकिन देर का तो सवाल ही नहीं उठता। वो कहती है कि कोई और रास्ता ढूंढो। तब लिलित उसे एक शॉर्टकट बताती है जो कि एकदम कच्चा रास्ता था। यहाँ सैंड्रा ने ले लिया रॉन्ग टर्न। रात को वो सुनसान रास्ते पर ड्राइव कर रही थी, लेकिन उसे कोई डर नहीं है क्योंकि वो है Monolith में, इसलिए तो ये कार बनी है। इतने घंटों के सफ़र के बाद अब जाकर उसे एक लाइट दिखी। वो सोचते कि यहाँ रुक कर थोड़ा पानी वानी पी लेंगे, लेकिन उसकी किस्मत खराब है क्योंकि वो था एक पावर हाउस। वो बिना रुके आगे बढ़ती रहती है और रास्ते में उसने सिगरेट जला ली। ये देखकर डेविड परेशान हो गया था क्योंकि वो जानता है कि ये बुरी बात है। धुएं के लिए उसने विंडो खोल दी थी, लेकिन वो एक स्मार्ट कार है, इसलिए उसने स्मोक डिटेक्ट कर लिया। अब उसमें एक अलार्म बज रहा है जो सैंड्रा से बर्दाश्त नहीं हो रहा, इसलिए वो लिलिथ को कहती है कि अलार्म बंद कर दो, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रही थी, इसलिए वो लिलिथ को ही बंद कर देती है। अब कार पूरी तरह सैंड्रा के कंट्रोल में आ गई। हालांकि डेविड को खांसते देखकर सिगरेट उसने फेंक दी क्योंकि आपको याद होगा उसे अस्थमा है। वो उसे शांत कर रही थी, तभी अचानक कार के सामने आ जाता एक हिरन जो कि कार से टकरा कर कार के नीचे ही दब गया और कार को कुछ भी नहीं हुआ, न ही अंदर बैठे इन दोनों को। डेविड डर गया था, इसलिए सैंड्रा उसे फोन देकर बाहर निकल जाती है चेक करने के लिए। इसे एहसास नहीं है कि इसने कितनी बड़ी गलती कर दी।
वो देखती है कि हिरन काफ़ी दर्द में है और वो अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे किसी डायनासोर ने उसे दबोच लिया। सैंड्रा सोच रही थी कि अब क्या किया जाए और अंदर डेविड ने गेम खेलने के बजाय खोल लिया Monolith ऐप। उससे पंगे ले लेकर वो ऑन कर देता है वॉल्ट मोड, जिसका मतलब आप जानते हो। अब वो कार एक तिजोरी बन चुकी है जिसे बाहर से खोला नहीं जा सकता। अब वो कम्प्लीटली सील्ड है। सैंड्रा को अब एहसास हुआ कि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई। वो पूरा जोर लगा देती है उसे खोलने में, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। इसी बात के तो पैसे हैं। वो डेविड को कहती है कि ये तुमने क्या किया। हालांकि अब भी ज़्यादा कुछ नहीं बिगड़ा। वो ऐप अब भी ओपन है, इसलिए वो डेविड को बताती है कि फ़ोन पर ऐसे स्वाइप करो, लेकिन वो ठीक से नहीं कर पाता और आखिर में फ़ोन भी गिर जाता है नीचे। फ़ोन के साथ साथ सैंड्रा की होप भी गिर गई। मिलो तक कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, ये बड़ी बुरी तरह फंस गई है। वो लिलिथ से बात करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसे कोई रिस्पांस नहीं मिलता क्योंकि लिलिथ को उसने खुद ही बंद किया था। अगर इतनी हाईटेक कार का ब्रेन बंद कर दोगे तो प्रॉब्लम तो उठानी पड़ेगी ही। कार का तो ब्रेन बंद है ही, साथ में सैंड्रा का भी है। एक पत्थर से वो उसका ग्लास तोड़ने की कोशिश कर रही थी। मारते मारते पत्थर ही टूट जाता है, लेकिन ग्लास पर एक खरोच तक नहीं आई। वो भूल रही है कि ये दुनिया की सेफेस्ट कार है। पत्थर की जगह अगर ये रॉकेट लॉन्चर भी मारेगी तब भी इसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमले की वजह से कार का अलार्म बजने लगा था, जिसे सुनकर डेविड रोने लगता है। वो उसे चुप कराती है उसके साथ खेलकर। वो उसे पीकअबू कर रही थी जिससे वो खुश हो जाता है, लेकिन वो खुद को शांत कैसे करे। उसके अंदर भी पूरा केओस चल रहा है। अब वो विंडो पर चिपकी नहीं रह सकती क्योंकि इससे कोई फायदा नहीं होने वाला। अगर यहाँ से निकलना है तो हेल्प लानी होगी। इसी होप में वो पहुंच जाती है उस पावर हाउस पर, लेकिन वो बंद पड़ा था। तब गेट टाप कर वो अंदर कूद जाती है और अंदर कैबिन में उसे एक फ़ोन भी मिल गया था, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि सारी सर्विसेज चालू होंगी परसों, यानी कि इंडिपेंडेंस डे के बाद। इतना वेट तो वो नहीं कर सकती, इसलिए वहाँ से एक टॉर्च और एक बड़ा सा रेंच उठाकर वो फिर से चल देती है कार की तरफ। लेकिन झाड़ियों में से उसे कुछ आवाज़ आ रही थी, कोई जानवर उसके पीछे था। जल्दी से भागकर वो कार तक पहुंच जाती है और सीधा चढ़ जाती है ऊपर। उसके पीछे एक कयोटी था जो कि उस पर झपट रहा था और भगाए से भी वो भाग नहीं रहा। तब सैंड्रा कार पर रेंच मारती है जिससे उसका अलार्म बजने लगता है और उससे डर कर वो कयोटी वहां से भाग जाता है। थोड़ी सांस लेने के बाद वो फिर से कार का ग्लास तोड़ने में लग गई थी, लेकिन ये बात उसे समझनी चाहिए कि अगर इसका ग्लास इतनी आसानी से टूट जाने वाला होता तो क्या वो इस कार को खरीदते। वो खामखा अपनी एनर्जी वेस्ट कर रही है और साथ ही डरा रही है डेविड को। उसे देखकर वो भी पैनिक कर रहा था, इसलिए उसे सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। एक तो वो उस कार में कैद है, ऊपर से एक ही जगह पर एक ही पोजीशन में बंधा है। उसका पैनिक सैंड्रा से भी ज़्यादा है। अब सैंड्रा उससे बात करके उसे शांत करती है और फाइनली वो ठीक से सांस लेने लगा। ऐसी बातें करते करते वो सो जाता है और अब सैंड्रा आराम से सोच पाएगी कि आगे क्या किया जाए। आप सोच रहे होंगे कि अब तक तो कार्ल को पता चल गया होगा कि उसकी मॉम के घर नहीं पहुंची, लेकिन इसके चांसेस ना के बराबर हैं क्योंकि इसने खुद कार्ल को फोन करने के लिए मना किया था ताकि वो आराम से अपना काम कर पाए और शायद इसीलिए उसका फोन भी नहीं लग रहा था। फिर भी खुद को समझा रही है कि वो इन्हें ढूंढने आएगा, लेकिन अगर वो सच में चीट कर रहा है तो फिर भूल जाओ। दोनों तरह की बातें उसके दिमाग में चल रही थी, तभी आसमान में उसे दिखाई देता एक शूटिंग स्टार जो कि असल में एक प्लेन था। और उसे देखकर सैंड्रा को याद आया एक बोर्ड जो कि उसने रास्ते में देखा था, जिसके मुताबिक यहाँ पास में एक एयरपोर्ट है। सुबह होते ही वहां पर जाएगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा।
ये बात वो डेविड को बता रही थी, तभी वो देखती है कि डेविड कार में है ही नहीं, कार का दरवाज़ा भी खुला है। आसपास चेक करने पर उसे वो मिल जाता है और तभी वो जाग जाती है। अब आप बेहतर तरीके से देख सकते हो कि ये कितने बंजर इलाके में फंस गई है। वो जल्दी से डेविड को चेक करती है जो कि कार में ही था, लेकिन उसकी हालत थोड़ी ख़राब है क्योंकि वहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है। अभी तापमान 32 डिग्री सेल्सियस है और ये लगातार बढ़ रहा है। ऊपर से कार पूरी तरह सील्ड है और उसके ऊपर से डेविड ने पहना हुआ है बेयर सूट, यानी कि जल्दी इसकी हालत भी और ज़्यादा बुरी होने वाली है। सैंड्रा अपनी टी शर्ट से सनरूफ को ढक देती है ताकि थोड़ी धूप रुक जाए। इसके बाद वो एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी, तभी डेविड उसे कहता है कि मत जाओ, मैं फ़ोन उठा लूंगा, लेकिन वो चाहकर भी ऐसा नहीं कर सकता। उसे रोता हुआ छोड़कर वो भी चल देती है। वो सोच रही है कि वापस घर जाकर वो सबको ये कहानी सुनाएगी और उसके दोस्त काफ़ी इंप्रेस होंगे ये सब सुनकर, जबकि उसे सोचना चाहिए कुछ इंपॉर्टेंट बातों के बारे में, जैसे कि कल से इन दोनों ने पानी तक नहीं पिया। जिंदा रहेगी तभी तो वापस घर जा पाएगी और तभी तो कहानी सुना पाएगी। खैर रेगिस्तान में पानी मिलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, लेकिन आज उसका दिन अच्छा है क्योंकि किस्मत से उसे पानी मिल गया और ये कोई मिराज नहीं है। पानी गंदा है लेकिन प्यास तो बुझाई देगा। पानी पीकर वो आगे बढ़ती है और उबड़ खाबड़ रास्ते को पार करके आखिरकार पहुंच जाते हैं उस एयरपोर्ट पर, जो कि असल में एक अबैंडन्ड एयरफील्ड है, यानी कि वहां पर कोई भी मौजूद नहीं है। वहां पर सिर्फ एक खराब प्लेन है। सैंड्रा उसके अंदर जाती है लेकिन उसका रेडियो तक वर्किंग नहीं था। वहां पर उसे मिलती है थोड़ी शराब और एक बड़ी सी बॉटल। लाइटर उसके पास था ही, इसलिए जाते जाते वो दो टायर्स बाहर निकाल कर उनमें आग लगा देती है ताकि धुआं देखकर कोई इसकी हेल्प के लिए आ जाए। और लगता है कि ये प्लान काम कर जाएगा क्योंकि इस काले धुएं को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। वापस जाते हुए वो थोड़ा पानी भी भर लेती है और अब तक तापमान 42 डिग्री तक पहुंच चुका है। रास्ते में उसे वही टी शर्ट मिलती है जो उसने सनरूफ पर डाली थी। ये देखकर वो जल्दी से भागकर कार तक पहुंचती है और देखती है कि डेविड एकदम सुन पड़ा था। वो ना तो कोई मूवमेंट कर रहा है और ना ही कोई जवाब दे रहा है। कार भी पूरी तरह तपी हुई थी। हालांकि उसके फैंस चल रहे हैं लेकिन एसी ऑन नहीं है, इसलिए वो भी गर्म हवा अंदर दे रहे हैं। किसी तरह ऊपर चढ़कर वो छत पर पानी उड़ेल देती है ताकि डेविड को कुछ राहत मिले, लेकिन लगता नहीं कि इसका कोई फायदा हुआ। तब अपना दिमाग चलाकर वो आग जलाती है और धुएं को भेज देती है कार में, क्योंकि स्मोक डिटेक्ट करके पिछली बार कार की विंडोज खुल गई थी, लेकिन इसने ये ध्यान नहीं दिया कि पिछली बार स्मोक कार के अंदर था ना कि बाहर। कार ने बाहर स्मोक डिटेक्ट कर लिया है, इसलिए अब कार के फैंस भी बंद हो गए ताकि स्मोक अंदर ना आए, यानी कि सैंड्रा ने परेशानी को और ज़्यादा बढ़ा दिया। बचे हुए पानी से वो आग बुझा देती है, लेकिन अब क्या फ़ायदा, ये करके उसने पानी भी गवा दिया। अब डेविड को देखकर उसे रहा नहीं जा रहा क्योंकि उसे देखकर लग रहा है कि वो नहीं बचा। यहाँ वो फिर से बल प्रयोग पर आ जाती है क्योंकि उसे ये पछतावा नहीं रहना चाहिए कि उसने ट्राई नहीं किया था। पूरी एनर्जी वेस्ट करने के बाद वो थक हार कर वहीं पर गिर जाती है। ऐसे टाइम बीत जाता है और ये हादसा भी एक याद में बदल गया। एक साल बाद सैंड्रा कार्ल के साथ फिर से वहीं पर आती है क्योंकि वो डेविड को भूल नहीं पाई। उसे याद आ रहा था कि उसने क्या क्या गलतियां की थी, जैसे कि गर्मी में उसे बेयर सूट पहनाना या सिगरेट पीना। फिर भी वो कार्ल को कहती है कि तुम्हारी वजह से हुआ था।
कार्ल कहता है कि हमारे बच्चे की कातिल तुम हो, और तभी वो जाग जाती है। ये भी एक बुरा सपना था। डेविड अब भी उसी हालत में है और उसकी टेंशन और ज़्यादा बढ़ाने के लिए वो कयोटी फिर से वहां पर पहुंच गया। लेकिन अब सैंड्रा को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो भी अब जान देने के लिए तैयार है। लेकिन तभी वो देखती है कि डेविड अभी जिंदा है, वो हाथ पैर हिला रहा है। ये देखकर उसे भी होप मिल गई। वो जल्दी से कार के ऊपर चढ़ने लगती है, लेकिन कार तपी हुई थी इसलिए नहीं चढ़ पाती। तब वो घुस जाती है कार के नीचे, जहां वो कयोटी उसके पैर में काट लेता है। लेकिन आखिर में सैंड्रा समझ जाती है कि उसे वो हिरन चाहिए। सैंड्रा उसकी हेल्प करती है हिरन को बाहर निकालने में, लेकिन ऐसा करते ही कार पीछे की तरफ स्लाइड होने लगी थी। सैंड्रा काफी ट्राई करती है उसे रोकने के लिए, लेकिन इसके बस की बात नहीं है। इसके साथ साथ ये खुद भी खाई में गिर जाएगी। लेकिन आप जानते हो कि आज इसका दिन अच्छा है, इसलिए एक पत्थर में अटक कर कार अपने आप ही रुक जाती है। यहाँ खाई को देखकर सैंड्रा को याद आता है वो कार्टून जो गैस स्टेशन में चल रहा था। तिजोरी को नीचे गिरा कर ही डायमंड बाहर निकल पाएगा। अब पहले तो वो उस कुत्ते को ही भगाती है जो केओटी बना हुआ है। इसके बाद रेंच से पत्थर को तोड़कर खुद ही कार को धकेलने की कोशिश करती है और इससे डेविड को कुछ नहीं होगा क्योंकि कार इन सब टेस्ट से गुजरी है। उसने कार को धकेल दिया और हवा में जाते ही कार को पता चल गया कि वो गिर रही है, इसलिए वो खुद ही अपना बैलेंस शिफ्ट करके सीधी हो गई। सैंड्रा भी गिरते पड़ते नीचे पहुंचती है और देखती है कि कार तो ऐसे गिरी है जैसे किसी ने लाकर रखा हो। वो फिर से होपलेस हो गई थी क्योंकि ये तिजोरी टूटी नहीं, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया कि अब ये खुल गई है। गिरने के बाद ये ओपन हो गई है ताकि जो अंदर बैठा है वो बाहर निकल पाए। आखिरकार अब जाकर दरवाज़ा खुला और वो डेविड को टच कर पाई। वो जल्दी से उसके सारे कपड़े उतार देती है, लेकिन इस सब का टाइम नहीं था, इसलिए जल्दी से कार में बैठकर वो रेडी हो जाती है वहां से निकलने के लिए। हालांकि उसके सामने कोई रोड नहीं था, लेकिन इस कार में ऑफ रोडिंग की सुविधा भी मौजूद है, वो भी एकदम एक्सट्रीम वाली। फुल पोटेंशियल पर तो ये अब आएगी। कार के गिरने के बाद लिलिथ भी ऑन हो चुकी है और उसके थ्रू सैंड्रा ने ऑफ रोड मोड सेट कर दिया। अब वो सीधी चढ़ाई शुरू करती है और कैसे ना कैसे पहुंच जाती है ऊपर रोड तक। डेविड अब भी बेहोश है, इसलिए वो जल्दी से पहुंचती है हॉस्पिटल में, जहां पर डेविड को होश आ जाता है और यहाँ पर वो पहली बार सैंड्रा को मॉम कहकर बुलाता है। सैंड्रा भी काफ़ी खुश थी क्योंकि हिम्मत ना हार कर उसने दो जानें बचा ली। इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो इसे मैं बहुत ज़्यादा बेस्ट तो नहीं कहूँगा क्योंकि बच्चों से एक्टिंग करा पाना काफ़ी मुश्किल काम है। डेविड के जितने भी सीन थे वो पूरी मूवी से अलग लग रहे थे क्योंकि सही टाइम पर सही एक्सप्रेशन और डायलॉग नहीं आ रहे थे और इसमें बच्चे की कोई गलती नहीं है। लेकिन इस वजह से मूवी में एक वियर्ड फीलिंग आती है क्योंकि माँ बेटे बार बार अलग अलग फ्रेम में दिखाए जाते हैं क्योंकि उस बच्चे से कोई और ही डायलॉग बुलवा रहा होगा, वो उसकी रियल मॉम होगी जो उसे हंसाया रुला रही थी। ओवरऑल पूरी फिल्म में माँ बेटे के बीच की केमिस्ट्री मिसिंग थी। जिस सीन में वो दोनों साथ थे वो भी काफ़ी अजीब लगता है क्योंकि बच्चा ऐसे दिखा रहा था जैसे वो उसकी मॉम नहीं बल्कि कोई दूर की रिलेटिव है। यही वजह है कि आप उनसे कनेक्ट नहीं कर पाते क्योंकि वो खुद ही कनेक्टेड नहीं लग रहे। शायद यही वजह है कि मूवी को ज़्यादा पसंद नहीं किया गया। तो अब बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। मेनली ये मूवी इटली की है, इसलिए सिर्फ वहीं पर यह थिएटर में रिलीज हुई थी, बाकी जगह ये आई डीवीडी पर। इटली में इसने कमाए 3,33,823 यूरोस। इसे 2 अवार्ड्स के लिए भी नॉमिनेट किया गया था। इसकी प्रमोशन के लिए Monolith की एक वेबसाइट बनाई गई थी जिसमें उस कार को सच में एडवर्टाइज किया जा रहा था, मानो वो एक रियल कार है और जल्दी लॉन्च होगी। असल में वो कार थी एक 5th generation Ford explorer. पहले इसका नाम रखा जाने वाला था locked in the car. Life time channel पर इसे दिखाया गया था ट्रैप चाइल्ड के नाम से।
ये मूवी बेस्ड है रोबर्टो रेचोनी, मॉरो ज़ेओ और लोरेंजो सिकॉटी की ग्राफिक नॉवल पर। डायरेक्टर ने इसकी साउंड मिक्सिंग खत्म की थी इसके प्रीमियर से 2 दिन पहले। तो ये थे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। I hope आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे एक लाइक जरूर करना, वो बहुत ज़रूरी है मोटिवेशन के लिए। और ये मूवी आपको कैसी लगी, आपकी क्या राय है, वो कमेंट करके बता देना। आपने कई सारी Survival thriller देख ली है तो उनके कंपैरिजन में आप बता सकते हो कि आपको ये कैसी लगी। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपको गाइड कर सके। और ज़्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।